ओम शांति। आज 8 अप्रैल 2023, प्यारे बाप दादा के साकार मधुर महावाक्य। आज की मुरली के सार में बाबा ने सावधानी दिलाते हुए कहा कि तुम बच्चों को हर कदम में बहुत खबरदारी रखना ज़रूरी है। ईश्वर परमात्मा के सामने जो वचन लिया है, वायदा व प्रतिज्ञा की है, वह किसी भी हालत में निभाना है। किसी भी कारण से कुल कलंकित नहीं बनना है। धरत पड़िए धर्म न छोड़िए, कुछ भी हो जाए बाप से किया हुआ वचन सदा याद रहे। फिर कहा मन मत व परमत पर नहीं चलना है, हर कदम पर श्रीमत याद रहे। फिर कहा हे लाडले बच्चे, हे आत्माएं, मैं परम धाम से परम आत्मा इस ब्रह्मा तन द्वारा तुमको पढ़ाता हूँ। बाबा कहते इतनी खुशी होनी चाहिए जो बाबा कहते ही मुखड़ा खिल जाना चाहिए, क्योंकि बाबा आकर हम बच्चों का भी ज्ञान योग से श्रृंगार कराते हैं, तो खुशी का पारा चढ़ना चाहिए। फिर याद का चार्ट बढ़ाने की विधि बताई कि बाबा कहते हैं बच्चे अपना चार्ट रखो कि हम कितना समय शिव बाबा को याद करते हैं। एक घड़ी याद करना शुरू करो, फिर प्रैक्टिस पड़ती जाएंगी। ऐसी अवस्था जमाओ जो अंत में बाबा की ही याद बनी रहे। ऐसी याद में रहने वाले ही विजय माला के 8 रत्न बनते हैं। फिर प्यार की अनुभूति कराते हुए कहा कि बाप आकर बच्चों को गले लगाकर पुचकार करते हैं, प्यार देते हैं और पूछते हैं, मीठे बच्चे तुम चाहते हो कि हम साहूकार से साहूकार बने, तो ऐसा पुरुषार्थ करो भविष्य के लिए। और लास्ट में अलर्ट करते हुए कहा कि कई बच्चे बाबा को लिखते हैं, बाबा माया को कहो हम पर क्षमा करो, तो बाबा कहते हैं नहीं, अभी तो माया को हम ऑर्डर करते हैं कि खूब तूफान मचाओ, दुख के विकर्मों के एकदम पहाड़ गिराओ, अच्छी तरह से नाक से पकड़कर फटकाओ, देखो स्वर्ग में जाने के लायक बने हैं या नहीं। ऐसे थोड़े ही कृपा करो, आशीर्वाद करो तो ऊंच पद मिल जाएगा। यहाँ तो तुम्हें पढ़कर ऊंच पद पाना है। सुनते हैं बाबा के महावाक्य विस्तार से। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे किसी भी कारण कुल कलंकित नहीं बनना है। धरत पड़िए धर्म न छोड़िए, बाप से किया हुआ वचन सदा याद रहे। मीठे बच्चे किसी भी कारण से कुल कलंकित नहीं बनना है। धरत परिए धर्म न छोड़िए, बाप से किया हुआ वचन सदा याद रहे। आज मुरली से प्रश्न है, बच्चों को कौन सी खबरदारी हर कदम पर रखना बहुत ज़रूरी है?
उत्तर में बाबा ने कहा, ईश्वर के सामने जो वचन लिया है, वायदा व प्रतिज्ञा की है, वह किसी भी हालत में निभाना है। यह खबरदारी रखना बहुत ज़रूरी है। कभी भी बाप का बनने के बाद कीचक बन उल्टे कर्म नहीं करना। अगर उल्टा कर्म किया तो धर्मराज पूरा पूरा हिसाब लेंगे। मन मत व परमत पर नहीं चलना, हर कदम पर श्रीमत याद रहे। आज मुरली में गीत बजा, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा तुम ही, तुम ही हो साथी तुम ही सहारा, तुम ही मम देव देवा। सारी मुरली से धारणा के लिए सार हैं। पहला, बाप से जो प्रतिज्ञा की है उस पर कायम रहना है, कभी भी जबान से बदलना नहीं है, बहुत बहुत खबरदार रहना है। दूसरा, अपना और दूसरों का ज्ञान श्रृंगार करना है, कभी भी देह अभिमानी बनकर साकार शरीर में न फंसना है, न किसी को फंसाना है। आज बाबा ने वरदान दिया, हर आत्मा को सेकंड में मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकार दिलाने वाले मास्टर सतगुरु भव। हर आत्मा को सेकंड में मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकार दिलाने वाले मास्टर सतगुरु भव। स्पष्टीकरण है, अभी तक मास्टर दाता व मास्टर शिक्षक का पार्ट बजा रहे हो, लेकिन अभी सतगुरु के बच्चे बन गति और सदगति के दाता का पार्ट बजाना है। मास्टर सतगुरु अर्थात संपूर्ण फॉलो करने वाले, सतगुरु के वचन पर सदा संपूर्ण रीति से चलने वाले, ऐसे मास्टर सतगुरु ही सेकंड में नज़र से निहाल करने अर्थात मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकार दिलाने की सेवा कर सकते हैं। आज का स्लोगन है, आज्ञाकारी बनो तो बाप दादा के दिल की दुआएं प्राप्त होती रहेंगी। आज्ञाकारी बनो तो बाप दादा के दिल की दुआएं प्राप्त होती रहेंगी। अच्छा, माता पिता बाप दादा का मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।